नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग मुद्दे की बात कार्यक्रम में चर्चा करने वाले हैं ईरान से संबंधित एक गतिविधि पर। ईरान में एक गतिविधि हुई है और इसी के बारे में आज की चर्चा में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि मोरलिटी पुलिसिंग है ना, मोरालिटी पुलिसिंग खत्म हुआ है और इसका अर्थ क्या है, इसे क्यों स्थापित किया गया था, इसके क्या कुछ काम रहे हैं और इसको लेकर करके हाल के समय में क्या आलोचनाएँ देखी गई हैं, इस पर आज की चर्चा में हम समझेंगे। और साथ ही हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि ईरान में जो हालिया संदर्भ में गतिविधियां देखी गई हैं, इसमें विभिन्न देशों के क्या कुछ पक्ष रहे हैं, साथ ही भारत का ईरान के साथ जो संबंधों का ताना बाना चला है, ताना बाना रहा है, इसमें क्या कुछ स्थितियां उतार चढ़ाव देखे गए। ठीक है, आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप ये देख लीजिए कि ये जो तस्वीर है, इस तस्वीर में कुछ चीज़ें दर्शाई जा रही हैं। ये कौन है? तो ये मोरालिटी पुलिसिंग के ही तहत जो पुलिस बल, पुलिस दल काम करते थे, उन्हीं की ये तस्वीरें हैं। और ये जो पुलिस बल होते थे, ये महिला और पुलिस, सॉरी, महिला और पुरुष दोनों ही यहाँ पर पुलिसकर्मी के तौर पर तैनात होते थे, काम करते थे। और ये जो गाड़ियाँ इस्तेमाल करते थे, इनकी गाड़ियाँ बहुत ही विशिष्ट पहचान की होती थी, है ना। सफ़ेद कलर और हरे रंग के पट्टी के साथ में इन गाड़ियों का इस्तेमाल किया जाता था। और ईरान में जगह-जगह पर अलग-अलग शहरों में ये तैनात की जाती थी गाड़ियाँ और इनके माध्यम से मॉनिटरिंग की जाती थी कि कोई व्यक्ति इस्लाम के आचार संहिता का पालन कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। ठीक है, आइए इसे संदर्भित और जो महत्वपूर्ण बातें हैं इसको एक-एक करके समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, हुआ ये कि उन्नीस सौ उनासी में, 1979 में ईरान में इस्लामी क्रांति होती है। ठीक है, और इस इस्लामी क्रांति के बाद वहां पर कानून के स्तर पर बहुत सारे फेर बदल बदलाव किए जाते हैं। ठीक है, उसके बाद वर्ष 2006 में, है ना, वर्ष 2006 में वहां पर गश्त ए इरशाद नाम से एक दल का, एक पुलिस दल का गठन किया जाता है और इसी को अंग्रेजी में कहा जाता है मोरालिटी पुलिसिंग। ठीक है ना, इसका काम क्या था? मैंने पहले भी ब्रीफ किया कि इसका काम था कि इस्लाम की आचार संहिता का सही तरीके से पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसकी निगरानी करना। और ये जो गश्त ए इरशाद था, ये महिलाओं को भी देखता था कि भाई वो वहाँ पर जो dress code है, पहनावे का जो एक संहिता है, पहनावे का जो कानून है, उसको सही तरीके से फॉलो कर रही है या नहीं कर रही है ना। और जब भी कभी ऐसी स्थिति उनको लगती थी कि फॉलो नहीं किया जा रहा है, देन फिर उन्हें डिटेन किया जाता था, उन्हें गिरफ्तार कर करके और देन फिर उनको समझाने बुझाने का काम किया जाता था, ठीक है ना। तो ये स्थितियां यहाँ पर देखी गई और इसी के कंटेक्स्ट में हाल में एक घटना चर्चा में आई जिसमें कि ईरान में एक महिला जिनका नाम था महसा अमीनी, है ना, इनको भी इसी मोरालिटी पुलिसिंग के जरिए गिरफ्तार कर लिया गया था, डिटेन कर लिया गया था। और इनके इसके बाद, इनकी गिरफ्तारी के बाद इनको टॉर्चर किया गया। अच्छा, गिरफ्तार क्यों किया गया ये तो आपको शायद पता भी हो कि इन्होंने हिजाब नहीं पहना हुआ था और इसी के कारण इनको अरेस्ट कर लिया गया, है ना। हिजाब यानी कि सिर ढकने का एक पहनावा होता है और ये इन्होंने पहना हुआ नहीं था। देन फिर इनको अरेस्ट कर लिया गया, टॉर्चर किया गया, बाद में इनकी मृत्यु हो गई। और इस मृत्यु के बाद ईरान में एक विद्रोह की लहर देखी गई, है ना, और यह विद्रोह की लहर आज तक शांत नहीं हुई। इस बीच जो ईरान के attorney general साहब हैं, इन्होंने कहा है कि भाई हम जो मॉरलिटी पुलिसिंग की व्यवस्था किए हुए थे इसको अब हम समाप्त कर रहे हैं, है ना। मॉरलिटी पुलिसिंग की समाप्ति। लेकिन इन्होंने ये स्पष्ट नहीं किया कि इसकी समाप्ति हमेशा के लिए हो, है ना। तो हमेशा के लिए समाप्ति पर कोई टिप्पणी नहीं, ठीक है। दूसरी बात ये कि इन्होंने ये भी स्पष्ट नहीं किया कि यदि मॉरलिटी पुलिसिंग को समाप्त किया जा रहा है तो क्या हम जो हिजाब न पहनने की एक बातचीत चल रही है वर्तमान में, क्या हम इसको कंटिन्यू करेंगे? क्या हम महिलाओं को अनुमति दे देंगे कि हाँ हम आप हिजाब नहीं पहने तो भी कोई बात नहीं है? इसको लेकर के भी कोई स्पष्टता नहीं दी। इनफैक्ट ये कहा गया है कि हम इसमें कोई फेर बदलाव नहीं करने वाले हैं, है ना। जो प्रथा है, जो प्रचलन है, उसको हम फॉलो करते रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ जो विरोध प्रदर्शन करने वाली महिलाएं हैं, इन्होंने भी कहा है कि हम भी विरोध प्रदर्शन करते रहेंगे, है ना, हम भी इससे पीछे नहीं हटेंगे। क्लियर? तो ये कुछ ऐसी स्थितियां हाल के समय में यहाँ पर देखने को मिली, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर थोड़ा सा और विस्तार से समझिए।
कि ईरान का ये जो मानचित्र है, ईरान के मानचित्र को आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए, इसके इर्द गिर्द में कई सारे देश है ना, जैसे कि इधर इसके पश्चिम में इराक है, इसके उत्तर पश्चिम में तुर्की है, इधर सऊदी अरब है, इधर ओमान है, संयुक्त अरब अमीरात है, ऊपर में तुर्कमेनिस्तान है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, कई सारे देशों से इसकी समुद्री और स्थलीय सीमा साझा हो, ठीक है। अच्छा, अब ये जो एक कॉर्नर वाला क्षेत्र है, यहाँ पर कुर्दिश बहुल लोग रहते हैं, है ना, कुर्दिश, ठीक है। और ये जो महसा अमीनी थी जिनकी मृत्यु हो गई डिटेंशन के बाद, वो भी कुर्दिश एथनिक ग्रुप से ही बिलोंग करती थी, ठीक है ना। तो ये एक पॉलिटिकल फैक्टर के तौर पर भी सामने आया कि ईरान में कुर्दिश बहुल लोगों के ऊपर एक तरीके से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर पर अत्याचार की स्थिति देखी जा रही है, जिसकी बानगी यहाँ पर महसा अमीनी की मृत्यु के तौर पर देखी। क्लियर? अच्छा, दूसरा फैक्टर यहाँ पर यह है दोस्तों कि भाई ये जो विरोध प्रदर्शन हो रहा है, इसमें केवल यही एक आधार नहीं है कि हिजाब न पहनने को लेकर करके ही ये महिलाएं सड़क पर उतर आई, बल्कि जो ईरान में वर्तमान में असमानता, असमानता, गरीबी, बेरोजगारी की स्थिति देखी जा रही है लंबे समय से, उसके विरोध में भी इन्होंने अपना प्रदर्शन किया है। ध्यान देने वाली बात यह है कि इब्राहिम रईसी जो वर्तमान में ईरान के राष्ट्रपति हैं, है ना, इन्होंने ये भी कहा है कि हम ऐसा एक विकल्प अपना सकते हैं कि जो प्रथा है वो प्रथा कंटिन्यू बनी रहे और उसमें थोड़ा सा लचीलापन लाया जाए, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी लाई जाए। कहने का मतलब यह है, ये साफ साफ संकेत कर रहे हैं कि हम यहाँ पर हिजाब पहनने की प्रथा को कतई समाप्त नहीं करने वाले, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी स्थितियां हाल के समय में ईरान के संदर्भ में देखी गई हैं। क्लियर? अच्छा, अब यहाँ पर आपको ये समझने की आवश्यकता है कि जो वैश्विक स्तर पर एक उहापोह की स्थिति देखी जा रही है वो क्या कुछ देखी जा रही है। देखो, अमेरिका अमेरिका ने ईरान के साथ साथ चीन और रूस जैसे देशों को जानते हो क्या घोषित किया है? सी पी सी, यानी कि कंट्रीज ऑफ पार्टिकुलरली कंसर्न, ये घोषित किया है, ठीक है ना। किनको? तो ईरान को, चीन को, रूस को और भी कुछ देशों को घोषित किया गया है, बल्कि इन तीनों को तो निश्चित तौर पर किया है। इनमें ईरान भी शामिल है ना। कंट्रीज ऑफ पार्टिकुलरली कंसर्न का मकसद ये होता है कि जो भी ऐसे देश जहां पर कि धार्मिक स्वतंत्रता का सही तरीके से पालन नहीं किया जा रहा है, इसको सही तरीके से अपनाया नहीं जा रहा है, उल्लंघन किया जा रहा है इसकी स्वतंत्रता का, तब फिर इन देशों को इस कैटेगरी में रखा जाता है। किसके द्वारा? तो अमेरिका के द्वारा। अमेरिका का एक आयोग है, है ना, ध्यान रखिएगा, अमेरिका का एक आयोग है U S C I R F, है ना, United States Commission for International Religious Freedom, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता से संदर्भित अमेरिका का आयोग। और इस आयोग ने कई सारे देशों के संदर्भ में रिकमेंडेशन दिए थे, सिफारिशें दी थी। उनमें से इन देशों को अमेरिका ने एक तमगा दिया है कि भाई ये सभी सीपीसी के तौर पर यहाँ पर घोषित किए जाते हैं। हालांकि अमेरिका ने यहाँ पर भारत को इससे अलग रखा है, भारत को सीपीसी के अंतर्गत नहीं रखा है। हालांकि जो यूएससीआरएफ था इसने भारत के बारे में भी रिकमेंडेशन दिया था, ये ध्यान रखिएगा, है ना। लेकिन अमेरिकी सरकार ने भारत को इस कैटेगरी में नहीं रखा है, भारत को कहा है कि नहीं, ये यहाँ पर धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर करके ऐसा सच कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये अमेरिकी राज्य विभाग का एक अपना स्टैंड है, खैर उसमें हम विस्तार से नहीं जाएंगे। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि ईरान में जिस तरीके से बीते दिनों में एक उथल-पुथल की स्थिति देखी गई है, अशांति और विद्रोह की स्थिति देखी गई है, ऐसे में यूएन के यानी संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार परिषद ने, है ना, ह्यूमन राइट्स कमीशन के द्वारा एक रिकमेंडेशन दिया गया था कि वहां पर फैक्ट फाइंडिंग मिशन स्थापित किया जाए, FFM fact finding mission स्थापित किया जाए। कहां पर? तो ईरान में। और ये पड़ताल की जाए कि वहां पर भाई जो एक तनाव की स्थिति देखी जा रही है सितंबर माह से अभी तक ये स्थिति बनी हुई है, इसमें कोई उतार चढ़ाव नहीं देखा गया है, जैसी स्थिति थी उसमें इनफैक्ट और अधिक विकराल रूप ही धारण हुआ है, तो इसमें क्या वजहें हैं, ठीक है ना। तो ईरान ने इसको में सपोर्ट देने से मना कर दिया है, ये ध्यान रखिएगा, है ना। ईरान द्वारा सपोर्ट नहीं, ईरान द्वारा समर्थन नहीं। ईरान ने कहा कि हम संयुक्त राष्ट्र के द्वारा भेजे गए किसी भी आयोग को कोई समर्थन देने वाले नहीं हैं, क्योंकि हमें लगता है कि यहाँ पर हमारे यहाँ पर जो इस तरीके से विरोध प्रदर्शन हो रहा है, इसके पीछे कहीं ना कहीं अमेरिका और बाकी जो पश्चिमी देश हैं उनका हाथ है।
है ना। और इसने कई बार ईरान की सरकार ने, ईरान की सत्ता ने कई बार अमेरिका पर प्रत्यक्ष तौर पर आरोप भी लगाया है कि आप ही के चलते, आप ही के बहकावे में आकर करके इस तरीके से यहाँ की जनता विरोध प्रदर्शन कर रही है, लंबे समय से विरोध में भाग ले रही है, ठीक है ना। तो इसी बीच जब ईरान ने कहा है कि भाई हम कोई समर्थन नहीं करेंगे, तो फिर यहाँ पर एक ट्विस्टिंग स्थिति देखी जा रही है। ध्यान रखिएगा कि ये जो फैक्ट फाइंडिंग मिशन की स्थापना की बात की जा रही थी, इसको लेकर करके एक संकल्प प्रस्ताव लाया गया था, ठीक है ना। और उस संकल्प प्रस्ताव में हुआ ये कि भारत ने इसमें एब्सटेन रहना ही अच्छा समझा, भारत ने इसमें दूरी बनाए रखी, है ना। भारत ने कहा कि हम इस मामले में कोई मत देने वाले हैं ही नहीं कि ये फैक्ट फाइंडिंग मिशन ईरान में जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए। तो भारत जो है एक अपना एक अलग विचार लेकर के चलता है, एक संतुलन की स्थिति बनाने की कोशिश करता है। यहाँ पर अभी हम थोड़ा सा आगे समझेंगे कि भारत और ईरान के बीच में जो हालिया संबंध है उसको लेकर कर करके क्या गतिविधियां हैं, यहाँ पर इसको समझना भी जरूरी है, है ना। तो भारत ने जब इसमें दूरी बनाए रखी, इसमें भाग नहीं लिया, और इसके साथ ही संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएन का जो सबसे महत्वपूर्ण निकाय माना जाता है, संयुक्त राष्ट्र महासभा जनरल असेंबली में भी ईरान में जो गतिविधियां चल रही हैं उसको लेकर करके एक प्रस्ताव लाया गया था। तो फिर भारत ने उस प्रस्ताव को लेकर कर करके नकारात्मक वोटिंग कर दी, है ना। उस प्रस्ताव को भारत ने मानने से इनकार कर दिया। तो ये कुछ ऐसी स्थितियां हाल के समय में देखी जा रही। अच्छा, अब इस बीच जब हम भारत और ईरान के बीच के आपसी संबंध की बात करते हैं तो एक तो आप यहाँ पर पक्ष देख ही लिए कि भारत ने इस मामले में अपना क्या पक्ष रखा है, है ना। दूसरी बात ये कि जब से ये एक स्थिति देखी गई है विरोध प्रदर्शन की, तब से लेकर के भारत ने इस मामले में एज सच कुछ भी स्पष्ट बोलने से इनकार किया है, वो इनफैक्ट उसने बचने की कोशिश, है ना। और इसमें एक तथ्य ये दर्शाया जा रहा है कि ईरान के आंतरिक मामले में हम हस्तक्षेप नहीं करना चाहेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर भारत का एक पक्ष यही है कि ईरान के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप नहीं, ठीक है ना। अच्छा, या यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध में जो संबंध है, संबंध का मतलब तो यही होता है ना कि भाई एक का दूसरे के साथ, अन्यथा संबंध का कोई मतलब ही नहीं है। तो भारत ने ईरान के संदर्भ में तो ये पक्ष रखा है कि हम इनके आंतरिक मामले मामले में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, लेकिन दूसरी तरफ ईरान ने अक्सर हाँ कश्मीर मुद्दे को लेकर कर करके अपना पक्ष रखा है, है ना। तो यहाँ पर एक जो फैक्टर है वो भी यहाँ पर समझने की आवश्यकता है। दूसरी बात ये कि भारत ईरान के साथ में व्यापारिक साझेदारी को महत्व दे रहा है, ठीक है। इसके अलावा ऊर्जा सुरक्षा के लिहाज से ईरान से वो तेल आयात को लेकर कर भी बहुत ही संवेदनशील है। क्लियर। दूसरी बात ये कि ईरान और चीन के बीच में, है ना, ईरान और चीन के बीच में एक संपर्क की स्थिति भी चल रही है, है ना, व्यापारिक संपर्क की स्थिति चल रही है। लगभग 400 बिलियन डॉलर का निवेश चीन ने ईरान में किया है। बात समझ में आ रही है ना? और आप सभी को पता है कि भारत और चीन के बीच में कितना गहरा दोस्ताना संबंध है, है ना। मेरी बात आप समझ रहे होंगे। तो यहाँ पर ईरान और चीन के बीच में जब 400 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट हो रहा है तो फिर भारत इस मामले में भी बहुत ही संजीदा है, है ना, कि भारत नहीं चाहता कि ईरान को लेकर करके वह कोई ऐसा कदम उठाए जिससे उसका एक अच्छा दोस्त उसके पास से दूर चला जाए, है ना। और भारत यहाँ पर जो है ईरान के इस वाले क्षेत्र में क्या चाहता है, तो एक बंदरगाह के माध्यम से संबंध को और बेहतर बनाने की कोशिश करना चाहता है, और वह बंदरगाह है चाबहार बंदरगाह, है ना। चाबहार बंदरगाह के माध्यम से भारत चाहता है कि जो उत्तरी दक्षिणी गलियारा है, व्यापार का एक बहुत महत्वपूर्ण गलियारा माना जाता है, उसके साथ में भारत अटैच होना चाहता है, ताकि मध्य एशियाई देशों के साथ और उसके माध्यम से अफगानिस्तान के साथ भी व्यापारिक संपर्क बेहतर किया जा सके। लेकिन इसके लिए ईरान में जो चाबहार बंदरगाह है वहाँ पर वह निश्चित तौर पर अपना अपनी उपस्थिति दर्ज कराना चाहता है। बीते समय में उसने चाबहार बंदरगाह को लेकर करके कई सारे निवेश भी किए थे, लेकिन इस निवेश के अभी एज सच कुछ खास परिणाम निकलकर सामने नहीं आए। कारण इसका यह है कि अमेरिका अक्सर हाँ ईरान पर प्रतिबंध लगाता रहता है और इसके कारण से भारत को ईरान के साथ स्पष्ट तौर पर व्यापार करने में अड़चन का सामना करना पड़ता है। तो ये कुछ ऐसी वैश्विक स्थितियां हैं जो हाल फिलहाल में ईरान के संदर्भ में देखी गई।
ठीक है, तो आज की चर्चा के आधार पर आप समझ सकते हैं कि ईरान में जो वर्तमान में मॉरलिटी पुलिसिंग को लेकर कर करके एक माहौल बना हुआ था, उसे ख़त्म तो कर दिया गया है, लेकिन उसके बाद जो आगे की व्यवस्था होगी, आगे की व्यवस्था में उसे कितना डिसकंटिन्यू किया जाएगा, किस समय तक डिसकंटिन्यू किया जाएगा, इसको लेकर के स्पष्टता नहीं की गई। दूसरी बात जो मैंने आपको पहले भी बताई कि हिजाब पहनने को लेकर करके जो वहाँ पर प्रथा है उसको ईरान की सरकार ने कंटिन्यू करने की ही बात, ठीक है। इस बीच ईरान में जो वर्तमान में वहाँ की स्थानीय राजनीति की स्थिति है और साथ ही वैश्विक स्तर पर जो अलग-अलग पक्ष के माध्यम से उसके साथ संपर्क और संबंध को लेकर कर करके गतिविधियां चल रही हैं, उस पर भी हमने बातचीत की और भारत के विशेष संदर्भ में जो गतिविधियां हैं उस पर भी हमने चर्चा की। तो आइए इस चर्चा के आधार पर एक सवाल देख लेते हैं। उस सवाल को आप अपने स्तर पर हल करने की कोशिश कीजिएगा। सवाल है, ईरान में जारी विरोध प्रदर्शन ने वैश्विक बिरादरी में ईरान की छवि को धूमिल किया है, क्या आप सहमत हैं? है ना? तो इस प्रश्न का आप जवाब देने की कोशिश कीजिएगा और इस प्रश्न में आपको उत्तर के तौर पर बहुत ही संतुलन अपनाने की आवश्यकता है, क्योंकि भारत का जो पक्ष है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है ना। और दूसरी तरफ ईरान की छवि किस सीमा तक धूमिल हो रही है, ईरान की अर्थव्यवस्था पर कितना नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, ईरान की वैश्विक छवि पर कितना नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, ईरान अन्य देशों को इस संदर्भ में किस दृष्टिकोण से देखता है, मेनली अमेरिका और पश्चिमी देशों को, संयुक्त राष्ट्र के संदर्भ में ईरान को लेकर कर करके क्या छवि बन रही है, इन सभी का उल्लेख आप यहाँ पर कर सकते हैं। और भारत के साथ जो ईरान का संबंध है उस पर तो आपको लिखना ही है, है ना। तो इसका उत्तर लिखने की कोशिश कीजिएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल पर D I L I P dot K U M A R at the rate zero one, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। आप इस पर अपना उत्तर लिख कर करके भेज सकते हैं और उसके बाद मैं आपके उत्तर को चेक करके फिर आपको मैं रिप्लाई कर सकता हूँ, ठीक है ना। तो मिलते हैं किसी और मुद्दे की बात कार्यक्रम में किसी और महत्वपूर्ण मुद्दे के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए और सुरक्षित रहिए। All the best.
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।